कि हम हरवार इखटे होते हैं, आप ठानों को ले लिजे, मैं मुझे जिस तरह से जाकारी मिली, किसा आप पर प्रशासनक कुछ समस्या आ रहे हैं, तो अगले आदे घंटे में पर प्रशासनक समस्या काँ खत्म होगी, पता ही ने चलाई भाई मेरूरसी बेंचा चाहते हैं। अरे भाई, आप देखिये, हर बार ऐसा होता है कि लोग रिचाइक बनने के लिए महrolog करते हैं, सांसक बनने के लिए महनत करते हैं, मंतरी बनने के लिए लाय पैड़े रहते हैं, तमाम सारी जोर द्माओ और गोस्ताहों के साथ SEN. मैंने नाम को आगे लाकर अपने आपको इस्ताफित करना चाहते हैं लेकिन सबसे बड़ी शिकायत हमें यह है कि आज तक तक पिछले सरसक साल की सरकारों में हम हर बार एक आद्मी को संसत में भेज़ देते हैं हर चुनाओं में तमाम माताओं बेहनों का सम्मान बाओ पर लग जाता है जब चुनाओं माहूं बनता है तो हर बाप कोई न कोई हर एक जगे से बली चड़ता है क्या वो संसत क्या वो लोग जो संसत में जाकर बैठ जाते हैं जाते ही 24 गंटे में अपना रंग बदल देते हैं चुने जाने से पहले हमारे धर्ग की बात परते हैं चुने जाने से पहले हमें अपने बिन का एहसास दलाते हैं हमारे दुख और धर्ग में शामिल होने की बात परते हैं लेकिन उस वातार को लिप संसत में जाकर क्या हमारे अस गर्मी के पसीने को भूल जाते हैं पड़ी समस्या और सबसे जादा अपराद उपजता है तो सबसे पहले थानों से उपजता है आज तक किसी ने भी थानों कर कमर नहीं कसी मैं आदरी उत्रप्देश के युवा हुआ पुत्री श्रीय खिलेश यादव का धनवा देना चाहता हूँ कि उन्होंने गरीबों के मिला का मुझे अद्यक्श नगर मुझे मौका था मैं उत्रप्देश सरकार में जिस तरह से जो विकास की आंधी आई है मैं चानता हूँ कहीं जन्पदों पर तमाम सारी शिकायते हैं सरकार है, तमाम सारे लोग है जो कहीं न कहीं अपने निजी स्वार्थों को लेकर हमें और आपना बन देखा कर देते हैं ऐसे लोगों की खबर लेने के लिए चंद समस्चामीला को आपके जंपर में भी लागा है मैं आप लोगों को ये विश्वास दिलाता हूँ कि जितनी भी शिकायते यहां से ले जाओंगा बहातर घंटे के अंदर उन पर कारवाई करवाओंगा उनका असर दिखाना शुरू करें इस वर ना कोई चुनाव चारा है ना ही किसी चुनावी माहोल के लिए मैं वोट बागने आया है आप लोग इस बात को सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये कोई चुनावी रेली नहीं है तो ये जन समस्या मेला क्या है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब तक हमेशा ऐसा हुआ है कि चुनावी माहोल के चलते हमारी पूछ हुई हमें देखा गया जाना गया हमसे पूछा गया काद होता है तो सबसे पहले हमारा परिवार थाने जाने से मना करता है शांत हो जाए सबसे पहले हमारा परिवार हमें थाने जाने से मना करता है कि तुम पागल हो गए हो तुम कैसे लोगों के खिलाफ महिम चलाने की बाप करते हो दबा दिये जाओगे खिकम कर दिये जाओगे अगर हम हमत में चुटाते हैं जुल्ब और अल्या के खिलाफ तो हमारा गाउ परिवार हमें नहीं जाने देता है फिर भी अगर हम कोशिश करते हैं तो हमें कोई प्राध्रा पत्र नहीं लिखने देता है अगर फिर भी हमें हमें जुटा ले तो हमें ठाने तक नहीं जाने दिया जाता है फिर भी अगर एक नौजवान अपने गरम खून को बेकाबू करता है और जुन पुरन्या के खिराफ आवाज भाने की बात करता है वो थाने पहुंचता है तो एक सिपाही इन नजरों से देखता है कि जैसे किसी कलेटर से मुलाकात हो गई हो थाने में कौन हो भाई तुम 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 हमारी सुरक्सा हमारी हिफाज़त के लिए रखे गए थे आज तुम हमारे अच्चक बनके हमारा भचट करने लगी उसके बाद एक सिपाही एक दरोगा को प्रसुच करता है कि कप्तान के साथ आप बैटे आपकी कुछ कहने की हम्मत ही नहीं पड़ी अगर न्याय की बात कहने गए है तो आपकी हम्मत नहीं पड़ेगी कि पता नहीं कौन से मुकदमे में हमें बंद कर दें क्या ये सही है आप एक बात बताईए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अंग्रेजों के जमाने से चला आया पुलिस एक्ट आज तक आखिर क्यों नहीं बड़ा जा रहा है अंग्रेजी हुकूमत चली गई देश बड़ गया लोग बड़ गए तमाम तरह की हर सारा पूरा सिस्टम बड़ गया लेकिन अंग्रेजों के जमाने का चला आया हमारा आज तक पुलिसिया मार क्यों नहीं बिदला हमारे किसी नौजवान भाई पर जब लाठी बस्ती है जब उसका सर फोर दिया जाता है तो हमारे अन्निसाती तमाशा देखते हैं कि देखो साला फ्लाना अग्मी पिटकर आरा है ये क्यों हो ऐसा नहीं होना चाहिए हमें धाने में न्याग क्यों नहीं मिलता है क्योंकि हम खुद एक उसरे का अपमान देखने चाहते हैं हम खुद अपने गाव और अपने बिरादर और अपने भाई अपने जाती अपने धर्म के आद्मी का अपमाद देखने में हमें आनन्द आता ऐसा नहीं होना चाहिए अगर एक जुट होकर यहां तो बहुत ज़्यादा लोग